अफगानिस्तान में अशांति का दौर काफी लंबे अरसे से चल रहा है। तालिबान इस अशांति का मुख्य कारक भी माना जाता रहा है। एक बार फिर अमेरिकी फोर्सेस के हटते ही तालिबान अफगानी हुकूमत पर अपना झंडा गाड़ने की तैयारी कर चुका है। दरअसल इस समय तालिबान और अफगान बलों के बीच मैदान शहर में गवर्नर कंपाउंड के पास भीषण लड़ाई चल रही है। मैदान शहर को काबुल का गेटवे भी कहा जाता है। अब इसके बाद तालिबान काबुल से महज एक घंटे की दूरी पर रह गया है। अफगानिस्तान के कांधार समेत उन्नीस प्रांतों पर कब्जा कर चुका तालिबान अब काबुल एयरपोर्ट से भी महज एक घंटे की दूरी पर है। इस बीच तालिबान प्रवक्ता मोहम्मद सुहेल शाहीन ने शनिवार को news agency A N I से बातचीत में कहा कि अगर भारत ने अफगानिस्तान में मिलिट्री भेजी तो अच्छा नहीं होगा। अफगानिस्तान में दूसरे देशों की मिलिट्री का हाल आप देख चुके हैं, इसलिए यह मसला एक खुली किताब है। इसका ही जवाब देते हुए भारत भी साफ कह चुका है कि अफगानिस्तान में ताकत के बल पर बनी सरकार को हम कभी मान्यता नहीं देंगे। इसी के साथ भारत के अलावा जर्मनी, कतर, तुर्की और कई अन्य देशों ने अफगानिस्तान में हिंसा और हमले तुरंत रोकने की अपील की है। आपको बता दें कि तालिबान से निपटने में अफगान सैनिक बुरी तरह से नाकाम रहे हैं। कई प्रांतों में सैनिकों ने बिना लड़े ही तालिबान के सामने हथियार डाल दिए हैं। इसी बीच तालिबान की रफ्तार को देखते हुए अमेरिकी सरकार ने अपने नागरिकों को काबुल से निकालने के लिए सैन्य दल भेज दिया है। एक दिन पहले अमेरिका के बाइडेन सरकार ने आशंका जताई थी कि एक महीने के अंदर ही काबुल सरकार पर भी तालिबान का कब्जा हो जाएगा और अफगान सरकार गिर जाएगी। तालिबान के पुराने इतिहास को देखते हुए अब पूरी दुनिया तालिबान के खतरे को लेकर आशंकित है। जिस तरह ओसामा बिन लादेन जैसे आतंकवादी तालिबान की सरपरस्ती में नाइन इलेवन के हमले को अंजाम देते हैं, उसे याद कर सभी सहमे हुए हैं। भविष्य सभी जानते हैं, लेकिन विश्व की दो महाशक्ति अमेरिका और रूस का वहां से बेआबरू होकर रुखसत होने के कारण कोई भी अफगान की इस जलती आग में हाथ डालने को तैयार नहीं है। नमस्कार, मैं हूं अनुपम लाड। खबरों के लिए बने रहिए mradubhashi के साथ।